भक्ति रस से जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाइए।
सभी भक्तों को नवरात्रि के पावन पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं। एवं Divya Channel के माध्यम से जो भी भक्त नवरात्रि का ये प्रसारण देख रहे हैं, आज हम चर्चा करेंगे माँ स्कंद माता के स्वरूप की। स्कंद माता पांचवें दिन इनका पूजन किया जाता है। पंचमम स्कंद मातेति नमः। स्कंद माता का जो महत्व है वो नवरात्रि के पंचम दिवस का है। इस दिन साधक स्कंद माता का वंदन करते हैं, पूजन करते हैं, अभिनंदन करते हैं। इनको स्कंद माता क्यों कहा जाता है? हमारी आदि शक्ति का ये स्कंद माता स्वरूप क्यों है? ये स्कंद माता क्यों कहलाती हैं? क्योंकि ये स्कंद भगवान अर्थात कार्तिकेय भगवान की माँ है। स्कंद माता चतुर्भुजा धारणी है। माँ के चार हाथ हैं। माँ का जो दाहिना हाथ है उसमें ऊपर वाली जो भुजा है उससे उन्होंने अपने गोद में कार्तिकेय भगवान को पकड़ा हुआ है। माँ का शुभ्र वर्ण है। माँ वात्सल्य की मूर्ति है, ममता है। माँ के इस स्वरूप को देख करके साधक के मन में ममता उत्पन्न होती है, करुणा उत्पन्न होती है, वात्सल्य उत्पन्न होता है। माँ सिंहवाहिनी है, माँ कमला आसना है। जो भी साधक स्कंद माता की शरणागति करता है, माँ उसको आयु, यश, बल, बुद्धि प्रदान करती है। माँ की उपासना आज हो सके तो श्वेत वस्त्र पहनकर करें, शुद्ध आसन पर विराजमान होकर करें। माँ को भेंट में कमल का पुष्प चढ़ा सकते हैं। जो भी आप कर सकते हैं, जो भी आपका भाव हो, वो माँ को अर्पण कर सकते हैं। जिन माताओं को, जिन बहनों को संतान की प्राप्ति नहीं हो रही है, वो अगर स्कंद माता की उपासना करती हैं और भाव से शरणागति करती हैं और माँ से कहती हैं कि हे माँ, तू भी तो एक माँ है, मुझे भी ये अवसर प्रदान कर, मुझे भी गर्भ धारण करने की क्षमता दे। माँ से ऐसी अगर प्रार्थना करते हैं तो माँ नवरात्रि में पूर्ण भाव में होती है, माँ शीघ्र ही कृपा करती है।
माँ को आप श्रृंगार का सामान चढ़ा सकते हैं। माँ से अपनी विनती करिए, प्रार्थना करिए और माँ के चरणों में अपने मन को लगाइए। माँ आपकी ये प्रार्थना अवश्य स्वीकार करेंगी और हो सके, जितना हो सके आप भाव से माँ के मंत्रों का जप करें, माँ का स्मरण करें, वंदन करें। माँ स्कंद माता आप सब पर अपनी कृपा करें, ऐसी मेरी माँ से विनती है, प्रार्थना है। बोलिए जय माता की।